आज मैं बहुत ही चटपटी recipe बना रही हूँ, इसे बड़े और बच्चे सभी पसंद करेंगे। हमारे बेटे को बहुत ही पसंद है, अपने बेटे के मनपसंद बना रही हूँ। हफ्ते में एक दो बार तो इसे मैं ज़रूर बनाती हूँ और हमें भी अच्छा लगता है, सब पसंद करते हैं हमारे घर में। फटाफट बन जाता है, इसे आप बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या-क्या सामान लगेगा। इसमें मैं तीन से चार उबली हुई आलू ले ली हूँ और धनिया पत्ती ली हूँ। मैं आज हरी चटनी बनाऊंगी इसके साथ खाने के लिए। वैसे आप अपनी मनपसंद चटनी बना सकते हैं। आलू को छील ले रही हूँ और तीन आंवला इस्तेमाल करूँगी। धनिया पत्ती मैं धो ली हूँ, थोड़ा सा छोटा कर ले रही हूँ ताकि पीसने में कोई दिक्कत ना हो। और इसमें आंवला डालूंगी। आंवले के बारे में आपको पता ही है, आंवला ओवरऑल हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद होता है। चेहरे पर झुर्रियाँ झाइयाँ हैं, दाग धब्बे हैं, उसे ख़त्म करता है। अगर बाल ज़्यादा झड़ रहे हैं, सफ़ेद हो रहा है, उसमें बहुत फ़ायदा करता है। पेट से जुड़ी समस्याएं दूर होती हैं, जिनको कब्ज, बदहजमी, एसिडिटी होता है ना, वो सब समस्याएं दूर होती हैं अगर आंवले का जूस पिए या कच्चा ऐसे ही खा लें। तो मैं एक कटोरी भर के चावल के आटा ली हूँ। चावल के आटा मार्केट में ईजिली मिल जाता है। अगर आपको न मिले तो मिक्सी में पीस सकते हैं। एक बार धोकर थोड़ा सा सुखा लें, मिक्सी में पीसें और छान कर इस्तेमाल करें। इसके लिए बारीक चावल के आटा चाहिए। और धनिया पत्ती, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च ले ली हूँ। मैं ग्रीन चटनी बना रही हूँ। ग्रीन चटनी बहुत ही हेल्दी होती है, खाने में टेस्टी भी होती है, खाने का स्वाद दुगना हो जाता है। सीजन में तो हमारे घर में आंवले की चटनी ख़त्म ही नहीं होती है। एक दिन पीसती हूँ, दो दिन चलता है, दो दिन तक ख़राब नहीं होती है। तो इसमें मैं काला नमक एक छोटा चम्मच, एक छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच चाट मसाला डाली हूँ। थोड़ा सा पानी डालकर चटनी को पीस लूँगी। अभी थोड़ा पानी डालूँगी ताकि पीसने में दिक्कत ना हो, महीन चटनी पीस जाए। अगर चटनी गाढ़ी हो तो बाद में पानी डाल सकते हैं। तो हमारी चटनी पिस गई है, वैसे गाढ़ी लग रही है, थोड़ा पानी में डाल दूँगी। एक बर्तन में पलट ले रही हूँ। जिन लोगों को बीपी, शुगर और कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है ना, उनके लिए भी आंवला बहुत ही फ़ायदा करता है। आंवला ओवरऑल हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद होता है, दिल के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। दिल से जुड़ी समस्याएं जो होती हैं ना, वो कम होती हैं। आंवला आप ज़रूर इस्तेमाल करें, किसी भी तरह से खाएं। अब कढ़ाई रखी हूँ गैस पे, एक चम्मच तेल डाली हूँ, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच सरसों डाली हूँ। थोड़ा सा जीरा और सरसों पक जाए तो डेढ़ कटोरी पानी डाल दें। और इसमें मैं हरी धनिया काट के डाल दी हूँ। स्वाद अनुसार नमक डाल दें। मैं एक छोटा चम्मच नमक डाल दी हूँ। जब पानी में उबाल आ जाए तब गैस बंद करके एक कटोरी भर के चावल के आटा डाल दें। मैं एक कटोरी चावल का आटा डाल दी हूँ और इसी कटोरी से डेढ़ कटोरी पानी डाली हूँ।
इतना ठीक है। ज़्यादा पानी डाल देंगे तो आटा गीला हो जाएगा और थोड़ा थोड़ा आटा डालेंगे ताकि इसमें लम्स न पड़े। मिलाते जाएंगे थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे। अच्छे तरीके से मिलाकर इसे कवर करके रख देंगे। गरम गरम में आटा थोड़ा फूल जाएगा। जब आटा फूल जाता है गरम पानी में ना, तब थोड़ा लचीला हो जाता है, फटता नहीं है। चाहे तो इसकी पूड़ियाँ बना लें या कचौरी बना लें, बहुत आराम से आप बना सकते हैं। तब तक हम मसाले तैयार कर लेंगे आलू के साथ। दूसरा पैन रखी हूँ, इसमें दो चम्मच तेल, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच सरसों, थोड़ा सा पक जाएगा तब इसमें और मसाले डाल देंगे। इसमें दो पिंच हींग भी डाल दी हूँ। हींग से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ प्याज। आधी प्याज काटी हूँ, बड़े साइज़ के प्याज है तो मैं आधी प्याज इस्तेमाल कर रही हूँ। हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाएगा तब इसमें उबली हुई आलू डाल देंगे। चार आलू डाल दे रहे हूँ, मीडियम साइज़ के आलू हैं। आप अपने ज़रूरत के हिसाब से चावल के आटा और आलू ले सकते हैं, जितना आपके घर में ज़रूरत हो। तो अच्छे तरीके से मिलाकर तब इसमें मसाले डालेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, गरम मसाला आधा चम्मच और कश्मीरी लाल मिर्च, नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। मिला लेंगे अच्छे तरीके से। उसके बाद धनिया पत्ती डालेंगे, बढ़िया से मिलाएंगे, थोड़ा सा अच्छा टेस्ट आता है। धीमी आंच पर इसे मिलाते जाएंगे। तेल के साथ थोड़ा सा आलू भून लेते हैं ना तो बढ़िया टेस्ट आता है। उसके बाद मसाले डालें। अब आलू का मसाला हमारा तैयार हो चुका है। इसमें चाहें तो आप मैगी मसाला भी डाल सकते हैं। मैं इसमें गरम मसाला डाली हूँ, अच्छा टेस्ट आएगा। अपने इच्छा अनुसार कोई भी बढ़िया मसाला आप डाल सकते हैं। चाहे तो पाव भाजी का मसाला डाल दें। थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। हमारा ये जो चावल का मिक्स रखी थी ये भी तैयार हो चुका है। थोड़ा ठंडा हो गया है। कवर करके रखने से ना लचीला हो जाता है, गरम गरम में थोड़ा पक जाता है। एक बर्तन में निकाल लेंगे, हाथ से थोड़ा मसल लेंगे। ये देखने में भरभरा सा लग रहा है ना, अभी हाथ से मसलेंगे तो एकदम बाइंड हो जाएगा, जुड़ जाएगा। जैसे रोटी के लिए आटा बनाते हैं ना वैसे हो जाएगा। ये देखिए, इसमें और पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यदि आपका आटा सूखा रह जाए तब एक दो चम्मच पानी डालकर बढ़िया कर सकते हैं, लेकिन इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी। थोड़ा सा मसल कर मैं लगा ली हूँ और आलू का मसाला इधर रख ले रही हूँ। थोड़ा सा हाथ में तेल लगाकर लोई बनाएंगे। छोटा बड़ा आप अपनी इच्छा अनुसार बना सकते हैं। मैं मीडियम साइज़ के बना रही हूँ। छोटी सी लोई लेकर गोल करेंगे, फिर आलू का मसाला जो तैयार करी हूँ इसके अंदर भर देंगे। ये देखिए इस तरीके से।
अब इसके अंदर आलू का मसाला लगा देंगे। ये थोड़ा सा गोल करके रखेंगे इसे भी ताकि निकले ना। ऐसे गोल कर लेंगे लड्डू की तरह ना, बीच में रख देंगे और कवर कर देंगे। आप चाहें तो इसे ऐसे ही रहने दें या तो हल्का सा चपटा कर दें जैसे कचौरी वगैरह बनाते हैं। तो एक मैं बना ली हूँ, एक और दिखा दे रही हूँ। थोड़ा सा तेल लगाएं, अगर चिपके तो लगाएं, ना चिपके तो नहीं लगाएंगे तब भी चलेगा। गोल करने के बाद बीच में थोड़ा सा कटोरी की तरह करके आलू का मसाला डालेंगे। आलू का मसाला जो डाल रहे हूँ ना, इसे भी हल्का सा गोल करके डालेंगे, तभी बिखरता नहीं है भरते हैं तो। ये देखिए मैं गोल कर दी, हल्का सा चपटा कर देंगे। बस सेम तरीके से सारा मैं भर के तैयार कर ले रही हूँ। उसके बाद आप चाहें तो इसे स्टीम कर सकते हैं या तो डीप फ्राई कर लें या शैलो फ्राई कर लें। मैं तो शैलो फ्राई कर ले रही हूँ इसे, कम तेल लगेगा। स्टीम भी करके इसे खा सकते हैं। जिन लोगों को तेल से परहेज है, तला भुना नहीं खाना चाहते हैं ना, तो इसे भाप में थोड़ा पका लें, तब भी खाने में बहुत अच्छा लगता है। वैसे भी चावल का आटा थोड़ा पका हुआ है और इसके अंदर जो आलू भरी हूँ वो भी थोड़ा पका है, तो हल्का सा इसे स्टीम कर लेंगे, बस पक जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। इसे अलट पलट कर सेक लेंगे गोल्डन कलर आते तक। चावल का ये नाश्ता एकदम कुरकुरा लगता है। ये देखिए बढ़िया कलर आ गया है, बहुत ही करारा बनता है और बहुत कम तेल सोखता है। इसे धीमी आंच पर न सेकें, ना तो हाई करें, मीडियम हाई फ्लेम पर इसे तलेंगे तब कलर अच्छा आ जाएगा। एकदम धीमी आंच पर तलेंगे तो टाइम लगेगा, जल्दी कलर नहीं आएगा। तो हमारा नाश्ता तैयार हो गया। मैं दिखा रहा हूँ कितना कुरकुरा है, है ना एकदम करारा। बड़े और बच्चे सभी पसंद करेंगे, बहुत ही करारा लगता है ये खाने में। अपनी मनपसंद चटनी के साथ खाएं, जैसे आपको अच्छा लगे। तो मैं तोड़ के दिखा रहा हूँ, अभी तो काफ़ी गर्म है। हमारे बेटे को बहुत ही पसंद है, बहुत अच्छा लगता है, एकदम कुरकुरा लगता है खाने में। जब आप एक बार बनाएंगे तभी पता चलेगा कि कितना अच्छा होता है। घर में आए हुए मेहमान को भी खिलाएं। अगर मिर्च आपको पसंद हो तो हरी मिर्च रख लें, अपनी मनपसंद चटनी के साथ खाएं। अगर यह वीडियो आपको ज़रा भी पसंद आए तो अपने फैमिली और मित्रों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। Bye bye.